हाथ पैर, कमर, पीठ में दर्द होगा बिल्कुल ठीक, बस रात को सोने से पहले इसे पी लें। दोस्तों, अगर बॉडी में कहीं भी दर्द हो तो हमें बहुत ही परेशानी होती है। जब शरीर का नर्व सिस्टम अच्छी तरह से काम नहीं कर पाता, मसल्स वीक हो जाने की वजह से या फिर बॉडी में कुछ न्यूट्रिशन की कमी से, जैसे कि पोटेशियम, फॉलिक एसिड या फिर कैल्शियम की कमी से, विटामिन डी की कमी से भी बदन में दर्द होना शुरू हो जाता है। आज हर दूसरा व्यक्ति शरीर में किसी न किसी प्रकार के दर्द से परेशान है, जैसे जोड़ों का दर्द, पीठ में दर्द, कमर दर्द, हाथ पर दर्द आदि। आज हम आपको ऐसे उपाय बताएंगे जो आपके शरीर में होने वाले दर्द को ये दूर कर देगा और आपको ऐसा महसूस होगा कि जैसे ये दर्द कभी था ही नहीं। हम ऐसे ड्रिंक तैयार करेंगे जिसकी मदद से हम अपने शरीर के सारे दर्द से छुटकारा पा सकेंगे। तो सबसे पहले क्या करना है, आपको इस उपाय को तैयार करने के लिए चाहिए एक गिलास गर्म दूध। दूध को यहाँ पर उबाल लीजिएगा और एक गिलास यहाँ पर लीजिएगा। इसमें ऐड करना है एक चौथाई चम्मच सौंठ पाउडर, लगभग तीन ग्राम के आसपास आपको सौंठ पाउडर लेना है दोस्तों। दोस्तों, ये सौंठ अदरक को सुखाकर बनाया जाता है। इसमें औषधीय गुणों का भंडार होता है। ये डाइजेशन को अच्छा करता है, सर्दी खांसी जुकाम से हमें सेफ रखता है। इसके अलावा ये इम्यूनिटी बूस्टर की तरह काम करता है। और सबसे खास बात दोस्तों कि ये गठिया, आमवात और अर्थराइटिस तक का भी इलाज करता है। शरीर में कहीं भी दर्द हो तो आप सौंठ का इस्तेमाल जरूर कीजिए। ये पेन किलर की तरह काम करता है, ये दर्द को खींचने का काम करता है। इसके अलावा इसमें ऐड करेंगे आधा चम्मच सौंफ पाउडर यानी कि फेनल सीड्स पाउडर। सौंठ और सौंफ पाउडर को दूध में मिलाकर इसको अच्छे से मिक्स कर लीजिए और आप इसका सेवन रात को खाना खाने के एक घंटे के बाद करें। आप चाहें तो मिठास के लिए इसमें मिश्री भी ऐड कर सकते हैं। एक बात का ध्यान रखिएगा कि इस ड्रिंक का सेवन आपको सिर्फ गर्मी के मौसम में नहीं करना है, बाकी सभी मौसम में कर सकते हैं। जब बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ती है ना मई के महीने में, उस समय आपको इस ड्रिंक को नहीं लेना है। बाकी नॉर्मल गर्मी भी है तो भी आप इस ड्रिंक को ले सकते हैं, कोई नुकसान नहीं करता। दोस्तों, शरीर में होने वाले हर तरह के दर्द को ये कम करने के लिए सौंठ पाउडर बहुत ही फायदेमंद होता है। सौंठ जोड़ों में होने वाले दर्द और मांसपेशियों में होने वाले जकड़न को दूर करने के अलावा इसमें पाई जाने वाली एंटी इंफ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज आपके पेट को तो साफ रखती ही है, साथ ही साथ शरीर में होने वाली दर्द को भी कम करती है। इसके चार दिन के इस्तेमाल से आप देखेंगे कि कमर में होने वाले दर्द या फिर कमर में जकड़न है वो पूरी तरह से खुल जाएगी और आपके शरीर में होने वाले दर्द भी कम होगी और आप किसी भी काम को आसानी से कर पाएंगे। और आपको पता ही है कि शरीर में अगर कैल्शियम की कमी हो जाए तो हड्डियां कमजोर हो जाती हैं। शरीर में दर्द हड्डियों की कमजोरी की वजह से भी होता है। तो दोस्तों, सौंफ में कैल्शियम होता है जो हड्डियों को मजबूत करने का काम करता है। अपने डेली आहार में सौंफ का सेवन बहुत ही अच्छा होता है। इसके अलावा इसमें दूध ऐड किया गया है। दूध में विटामिन डी और कैल्शियम भरपूर मात्रा में होता है, साथ ही साथ इसमें प्रोटीन भी होता है जो हमारे पूरे शरीर के लिए अच्छा होता है। इस दूध को पी के सोएंगे ना तो आपको नींद भी बहुत अच्छी आएगी। तो इस ड्रिंक का सेवन कीजिए लगातार कम से कम सात दिनों तक, आपको फायदा देखने को मिलेगा। और जब भी आपको दर्द हो, शरीर में कभी भी आपको दर्द महसूस होगी ना, तो आप दवाई खाने के बजाय इस दूध को पीजिए, आपको बेहद फायदा मिलेगा।
दोस्तों, सिर्फ गर्भवती महिलाओं को इस दूध का सेवन नहीं करना है क्योंकि इसमें सौंठ मिला गया है और सौंठ की तासीर गर्म होती है जो नुकसान पहुंचा सकती है। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही। ये नुस्खा आपको कैसा लगा आप हमें कमेंट कर बताइएगा और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। धन्यवाद।